आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तो साइन्स के टोप 35 ऐसे महत्पून परसन जो की बिल्कुल एक्जाम जैसे होंगे जब एक्जाम आप देने जाओगे दोस्तो रेलवे गुरूप डी का एक्जाम आने वाला है 17 अगस से तो बिल्कुल ऐसे ही साइन्स के कोशन में पूछे जाते हैं और ऐसी वीडियो में बहुत सारी लेकर आने वाला हूं रेलवे गुरूप डी के लिए अगर आप रेलवे गुरूप डी की त्यारी कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सकाइब कर लीजे निचे रेडिकल का बटन दिख रहा होगा बैल आइकन को भी ओन रखेगा ताकि जैसी ही वीडियो अप्लोडो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए रोज रात में 9 बज़े दोस्ते एक वीडियो लेकर आता हूं जो की काफी महत्पून होगी रेलवे गुरूप डी एक्जाम के लिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दे दिया है वहाँ से जाके आपको सारी वीडियो देख सकते हैं चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो को तो पहला कोशन आपकी स्क्रिन पर लिख रहा है गेस्टिक रस में मौजूद एसिड कौन सा होता है दोस्तों थी बढ़िया कोशन है ठीक है चलिए दूसरे कोशन को देख लेते हैं दोस्तों घास का वनस्पतिक नाम क्या है तो देखें यहां पे इस कोशन का राइट आंसर क्या होगा फटा-फट कमेंट बोक्स में बताने आपको सभी कोशन के आंसर 35 के 35 में से आप लोग कितने सही क कर पाएंगे कमेंट बोक्स में जुरू बतेगा दोस्तों घास का वनस्पतिक नाम है पोईस यानी की राइट आंसर आपका ए हो जाएगा तो यह किसका नाम होता है बिल्कुल यह चाय के पोदे का नाम होता है दोस्तों ठीक है और यह ओसीमम सेक्टम यह होता है आपका अगला कोशन आ जाता है इलेक्ट्रोन का नाम खालिस्थान द्वारत दिया गया था बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल इस कोशन का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जोर्ज स्टोनी यानी की राइट आंसर आपका दोस्तो बी हो जाएगा कब किया था दोस्तो 1891 में ये एर भी आप लोग याद रख सकते हैं ठीक है जी अगला कोशन आ जाता है आपका निमलिखित में से किस उपकरण का उपयोग सरकिट में विदुत परवा को मापने के लिए किया जाता है वेरी वेरी इंपोर्टनेंट कोशन है भई रेलवे इस टाइप के कोशन दोस्तो पूछता है और ये इजी होते हैं डिफिकल्ट नहीं होते हैं डारेक्ट कोशन होते हैं ये इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जेगा एमिटर यानि की राइट आंसर इस भी यह आपको याद अखना है ठीक है अगला कोशन आता है एसुद्यों को दूर करने के लिए अयस्क में मिलाया गया परदार्थ कहलाता है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल इसका राइट आंसर होज़ेगा फ्लेक्स यानी की राइट आंसर इस ओप्षन है यह आपको याद रख रहा है अगला कोशन आ जाते है दोस्तों निमलिखित में से किस विज्ञानिक ने प्रिंटिंग मसीन का विस्कार किया था तो इस कोशन का राइट आंसर होज़ेगा बिल्कुल सही है केक्स्टन यानी की राइट आंसर इस ओप्षन सी यह आपको दोस्तों याद रख रहा है अगला साथवा कोशन है गामा किरने है बिल्कुल सही है इस कोशन का दोस्तों राइट आंसर होज़ेगा उच उर्जा विदुच चुम्बकी है यानि की राइट आंसर इस दोस्तो ओप्षन यहाँ पर C हो जाएगा दोस्तो अगर अगर से त्यार किया जाता है बिल्कुल सही है इसका राइट आंसर सेवाल हो जागर रेड सेवाल होता है वैसे तो यानि कि right answer is option A ये आपको याद अखना है अगला कोशन आ जाता है दोस्तो आइडीन प्रिक्षन का पता लगाने के लिए उप्योग किया जाता है बिल्कुल सही है right answer दोस्तो हो जाएगा कार्बो आइड्रेट बिल्कुल सही उत्तर किया है अगर आप लोगों ने option A ये आपको right answer लगाया है अगला कोशन आ जाता है जेनेटिक्स के बारे में निमलिकित में से कौन सा सही नहीं है तो दोस्तो इन में से incorrect आपको छाटना है right answer इसमें से रहेगा देखे डबलू वर्टसन ने 1909 में पहली बार जिन सब्द का परियोग किया था तो ये आपका right answer हो जाएगा ये सही नहीं है ठीक है अगला कोशन आता है धवनी किस माध्यम में तेजी से यात्रा करती है आपको यहाँ पे line में बताना है तो देखे अगर इन सभी में मैं बात करूँ दोस्तो तो धवनी सबसे जादा steel में तेजी से यात्रा करेगी उसके बाद आपका water और फिर air आएगा यानि कि right answer आपका दोस्तो ए हो जाएगा यहाँ ठीक है ठोस में धवनी की गती सबसे अधिक होती है यह point आप लोगों को याद रहेगा तो कभी इस question को गलत नहीं करेंगे ठीक है धवनी की गती उस माध्यम में गनत पर निर्वा करती है जिसके माध्यम से वे यात्रा करती है दोस्तो ठीक है अगला question आजाता है निमलिकित में से कौन सा गलत है दोस्तो तो इन में से आपको चूज करना है कौन सा गलत है देखे प्रोडूशर गैस लिखा है यहाँ पे दोस्तो कार्बन, मोनोकसाइड और हाइडरोजन तो यह गलत है इसमें से आपको गलत ही छाटना था ठीक है तो यह आपको याद रखना है ठीक है ना भई अगला कोशन आ जाता है दोस्तो जेवेलर्स द्वारा किस धातू का उप्योग सोना और प्लेटेनियम के आभुषनों को भारी बनाने के लिए किया जाता है यह कोशन आपका रेलवे 100% पूछेगा इस चीज को लिखवा लेना आप लोग इस टाइब के कोशन क्योंकि मैंने जब एनलिसिस किया था दोस्तो ALP से लेके NTPC, Group D सभी का एनलिसिस किया है मैंने इस टाइब के कोशन 100% पूछता है इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा Iridium बिल्कुल सही है, Right answer आपका B हो जाएगा दोस्तो ठीक है, यह आपको याद अखना है दोस्तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा और बता देता हूँ आप लोग को Iridium दोस्तो एक रसायनिक तत्व है जिसका जो परतीक है वो IR है ठीक है, और इसकी परमानु संख्या 77 है ठीक है, यह भी आप लोग याद रखेगा तो यह भी आपसे कहीं बार एक्जाम में पूछ लिया जाएगा और दोस्तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ Osmium के बाद, Iridium दूसरी घनी धातु है दोस्तो यह भी पॉइंट आप लोग जुरूर याद रखेगा ठीक है अगला कोशन आता है, निमलिकित में से कौन सा सही नहीं है दोस्तो तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आप देखेगा ध्यान से कोशन को पढ़िएगा पहले तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा लिखा है दोस्तो फर्स्ट प्लास्टिक पोलिमर टेफलोन यह गलत हो जाएगा यह सही नहीं है, तो राइट आंसर आपका दोस्तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल डी रहेगा अगला कोशन आ जाता है दोस्तो काफी बढ़िया है मानव सरी के किस अंग में लिंफोसाइट कोसिकाय का निर्मान होता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन है दोस्तो यह भी आंसर बताएगा जल्दी से इस कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा अस्थी मत जावे ठीक है बोन मेरो यानि की राइट आंसर आपका बी हो जाएगा वही अगला कोशन आता है निमलिकित में से कौन सा सही नहीं है तो इन में से कौन सा दोस्तो सही नहीं है जल्दी से बताइए इस कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा बिल्कुल सही है राइट अंसर हो जाएगा दोस्तो relative humidity hydrometer नहीं यह सही नहीं है देखे hydrometer एक तरल के सांपेक स घनत्व कोम आपता है दोस्तो जबकि hydrometer सांपेक्स दरवता कोम आपता है तो यह आपको याद रखना है ठीक है? चलेजी अगला कोशन आ जाता है निमलिकित में से कौन सा एक peripheral device है तो इस कोशन का ये तो चलिए इसमें तो वो आ गया दोस्तों आपका ये कोशन पता नहीं कहां से आ गया ये सभी दोस्तों peripheral device है आने की right answer आपका क्या हो जाएगा D हो जाएगा चलिए जी अगला कोशन आ जाता है कम हवादार इमारतों में निमलिकित में से कौन सी एकरिया गेसो को संचित किया जा सकता है बहुत ही बढ़िया है इस कोशन का दोस्तो right answer हो जाएगा रेडोन को बिलकुल सही है राइट answer दोस्तों आपका D हो जाएगा अगला कोशन आता है निमलिकित में से कौन सा सही है दोस्तों तो इन में से कौन सा सही होगा जल्दी से बताईए बिलकुल सही है पहला पॉइंट लार्ज हर प्लांट बिलकुल सही है दोस्तों fastest growing plant बिलकुल सही है तो all are collect दोस्तों यह ठीक है यह सभी सही है यानि की right answer D हो जाएगा और यह सारे question अलग-अलग भी पूछे जा सकते हैं कवक वे पोदे होते हैं दोस्तों जिसमें कमी होती है तो किस चीज की कमी होती है very very important question mark कर लीजे इसको भी क्योंकि एक्जाम में आएगा ये भी कवक वे पोदे होते हैं जिसमें कमी होती है chlorophyll की यार तो right answer आपका दोस्तों third हो जाएगा option ठीक है अगला question आता है लीची का कौन सा हिस्सा खादे यानि की खाया जाता है तो जल्दी से बताए इस question का right answer दोस्तों क्या होगा बिल्कुल सही answer है एरिल दोस्तों यहाँ पर right answer हो जाएगा ठीक है right answer आपका D रहेगा अगला question है परमानु सिद्धान्त का प्रस्ताव करने के अलाबा जॉन डॉल्टन ने किस पर सोध किया था तो इस question का दोस्तों right answer हो जाएगा बिल्कुल सही है color blindness पे बहुत ही important question है यह भी मैं बोल रहा हूँ आपको दोस्तों ऐसे बहुत सारी वीडियोस लेके आने वाला हूँ और यह बहुत ही जादा important question है आप समझ लीजे इस type के question exam में पूछे जाता है मेरा experience है दोस्तों यह द्रव्यमान संक्या हमेशा खालिस्थान के बराबर होती है दोस्तों तो इस question का जरा answer बताइएगा इस question का right answer हो जाएगा proton और neutron की संख्या का योग यानि की right answer आपको दोस्तों बी हो जाएगा ठीक है द्रव्यमान संक्या हमेशा किसके बराबर होगी proton और neutron की संख्या का योग के बराबर होगी चलिए अगला question आजाता है निमलिखित कत्नों में से कौन सही है दोस्तों तो निमलिखित कत्नों में से कौन सा सही है जल्दी से बताइए बिल्कुल सही उत्तर किया है ये सभी दोस्तों सही है इसमें ठीक है right answer यहाँ पर D हो जाएगा अगला कोश्चन है निमलिकित में से कौन सा विटामिन हार्मोन की तरह कारिय करता है ये भी कई बार पूछा जाता है ठीक है काफी इंपोर्टेंट है कोश्चन तो मेरे प्यारे दोस्तों इस कोश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा बिलकुल सही आंसर है राइट आंसर इस ओप्शन डी विटामिन डी दोस्तों एक्ट लाइक हार्मोन यानि की राइट आंसर आपका डी हो जाएगा अगला कोश्चन है खालिस्थान भारत में सरकारी निकायों को नेटवर्क सुईधा और इगवर्नेंस साहेता परदान करता है इस कोश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नेशनल इनफोर्मेटिक सेंटर यानि की राइट आंसर एनाईसी हो जाएगा दोस्तों ये भी कोश्चन आपके एक्जाम में आया था इसकी स्थापना बता देता हूँ 1976 में इसकी स्थापना हुई थी हेड़कोर्टर दोस्तों नई दिल्ली में हैं तो ये आप लोग याद रख सकते हैं अगला कोश्चन आता है आहार नली का सबसे लंबा हिस्सा कोन सा होता है दोस्तों तो देखें आहार नली का सबसे लंबा हिस्सा होता है बिल्कुल स्मॉल इंटेस्टाइन यानि की छोटी आथ इस कोश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ये आपको याद रखना है अगला कोश्चन आता है परमानू खालिस्थान दुआरा ओक्टेट पराप्त कर सकता है तो इस कोश्चन का जरा आंसर बतेगा बिल्कुल सही आंसर किया है आप लोगों ने ओल अप दीज ये सभी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा तो ये पोइंट भी आप लोग याद अखेगा अगला कोश्चन आता है दोस्तों सितले पेज जैसे कोख और महत्पून मातरा में होता है ठीक है तो जैसे soft drinks होती है दोस्तों जैसे कोख है क्या इनसे में significant quantities होती है तो इस question का right answer हो जाएगा आपका caffeine इन में काफी मातरा में होता है दोस्तों right answer A हो जाएगा ठीक है चले अगला question आता है उप्वास की समय सामान्य व्यक्ति में blood sugar के mg dl की सीमा क्या है तो यह भी एक important question है दोस्तों तो यहां पर right answer हो जाएगा सामान्य व्यक्ति की पूछा है तो वह आपका 7200 हो जाएगा यानि की right answer आपका दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा c is the right answer तो यह आपको याद अखना है अगर पूछा जाए दोस्तों भोजन के तुरंत बाद कितनी हो जाएगी तो भोजन के तुरंत बाद 180 तक दोस्तों यह हो सकती है यह भी question आया हुआ है तो इसलिए मैंने आपको बता दिया अगला question है अंगोरा उन से प्राप्त होता है तो अंगोरा उन जो है दोस्तों वो किस से प्राप्त होती है बिल्कुल सही answer क्या है बहुत सारे student यहां पर बकरी answer लगाएंगे गोट बट यह नहीं होगा दोस्तों यह खरगोश से प्राप्त होती है यानि कि A right answer हो जाएगा यह बहुत गरम भी होती है और बहुत महेंगी भी होती है दोस्तों ठीक है न अगला कोशन है निमलिकित में से कौन सा सही है दोस्तों तो इसमें अगर मैं बात करूँ अच्छा यह फिर आपका एक वो आ गया ठीक है यह सारे ही सही है वैसे ठीक है साइन्स के बीच में कम्पूटर बीच बीच में पता नहीं कहां से आ जाता है अगला कोशन है निमलिकित में से कौन सा अवतल दर्पन का उप्योग है तो जल्दी से बताए दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा तो अवतल दर्पन का उप्योग कि अगर मैं बात करूं वीच ओफ फॉलोइंग और यूज ऑब दी कौनकेव मिरर तो इन में से तो कोई नहीं होगा ननोप दीज हो जाएगा दोस्तों यह आपको याद अखना है ठीक है चले अगला कोशन आता दोस्तों कि डाइनसोर थे डाइनसोर वर क्या थे दोस्तो यह बताना है जाएगा इस कोशन आ जाता हूं निमलिकित में से कौन सा अलमोनियंग का खणी जय दोस्तों और पडि Regierung कोन सा है तो इस कोशन का रहनीत सर्ण हो जाएगा एक है तो इस कोशन का दोस्तों राइत अंशर हो जाएगा बॉकसाइट बिल्कुल सही है यानि कि यह आपर सही आंसर रहने वाला है अगला कोशन आता है दोस्तों पारसे की इकाई माप है यानि कि आपको बताना है पारसे किसकी is the unit of measurement of किसकी measurement unit करती है तो इस कोशन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा खोगोल या दूरी की कि उम्र क्या होगी तो इस कोशन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल तो दोस्तों ये इसका राइट आंसर 50 ही हो जाएगा ठीक है यानि कि 50 years तो राइट आंसर आपका दोस्तों D हो जाएगा तो मैंने बोला था 35 प्लस तो आपके 35 प्लस कोशन हो चुके हैं आपका स्कोर क्या रहा दोस्तों जड़ा कमेंट बोक्स में बताईएगा ठीक है